है दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज हम हाजिर हैं, जैसा कि आप जानते हैं तीस को, तीस तारीख को, मतलब तीस अप्रैल को navodaya का पेपर है, navodaya एंट्रेंस एग्ज़ाम है। जवाहर नवोदय एंट्रेंस एग्ज़ाम के द्वारा बच्चे उसमें प्रवेश लेते हैं और कक्षा छः से अपनी पढ़ाई वहाँ पे शुरू करते हैं। तो उनके लिए हम एक आज टाइम के अभाव में बहुत ज़्यादा तो प्रैक्टिस सेट नहीं दे पाए, लेकिन एक प्रैक्टिस सेट दोस्तों, लेकिन ये बिल्कुल आपका जो एग्जाम आने वाला है same to same practice set वही समझिएगा, सेम टू सेम एग्जाम का क्वेश्चन समझिएगा, इसको हल करके जाइए और एग्जाम में बीस में बीस करके आइए दोस्तों। बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ज़्यादा बात नहीं करते हुए क्योंकि टाइम मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। बहुत कम समय में आपको आ, पूरा का पूरा एक पैकेज देता हूँ जिसके माध्यम से आप पूरा का पूरा क्वेश्चन अपने एग्जाम में कर पाएंगे। <clears throat> बहुत ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन से ज़्यादा इंपॉर्टेंस है कि उसका सोल्यूशन मैं कैसे बता रहा हूँ, आप उनको ध्यान से सुनने की कोशिश करिएगा दोस्तों। तो आइए क्लास की शुरुआत करते हैं और क्लास की शुरुआत में पहला क्वेश्चन जैसा कि आपके सामने दिखाई दे रहा होगा दोस्तों कि 379 into twenty nine is equal to ten thousand nine hundred ninety one, तो कह रहा है ten point nine nine one divide zero point zero zero two nine का मान क्या होगा, मतलब तीन सौ उन्यासी गुणे इतना, जैसा कि लिखा है जरा इसको देखिएगा, तीन सौ उन्यासी गुणे उनतीस बराबर दस हज़ार नौ सौ इक्यानवे आपका है। आपसे मान पूछ रहा है कि दस दशमलव नौ नौ एक भागे पूछ रहा है, भागे का मतलब दोस्तों होता है बटा जीरो दशमलव जीरो जीरो दो नौ। अच्छा आप ध्यान दीजिएगा, अगर मैं उनतीस को इधर कर दूं तो यहाँ पे मिलेगा तीन सौ उन्यासी बराबर दस हज़ार नौ सौ इक्यानवे बटा उनतीस, मिल रहा है आपको, मतलब उनतीस से इसमें भाग देंगे तो ये आएगा। सेम टू सेम देखिए, तीन अंक अगर इसका हटाएंगे तो तीन अंक इसका भी हटेगा, मतलब ये हो जाएगा दस हज़ार नौ सौ इक्यानवे बटा ये हो जाएगा दो दशमलव नौ। तीन अंक इसका हटेगा तो यहाँ पे आएगा। अगर एक अंक दशमलव हटाना चाहते हैं दोस्तों तो दस से आपको क्या करना होगा, गुणा करना होगा। ऊपर हो जाएगा दस हज़ार नौ सौ इक्यानवे गुणते दस, नीचे हो जाएगा ये दशमलव हट जाएगा उनतीस। अगर उनतीस में इससे भाग देंगे तो कितना आएगा, तीन सौ उन्यासी। तीन सौ उन्यासी में दस का गुणा कर देंगे दोस्तों तो तीन हज़ार सात सौ नब्बे आपका आंसर आ जाएगा, जो कि विकल्प नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा दोस्तों। आइए क्वेश्चन नंबर टू को देख लेते हैं, बहुत ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन नंबर टू को। कह रहा है, इसको हम सॉल्व करते चल रहे हैं कि तेरह दूना के क्या हो जाएगा, तेरह दूना के छब्बीस, एक सत्ताईस, सत्ताईस बटा दो पा रहे हैं यहाँ पे, माइनस देखिएगा यहाँ पे ब्रैकेट में आ जाएंगे तो दो चौक को आठ, एक नौ, नौ बटा दो, माइनस मझला ब्रैकेट है यहाँ पे तीन है, माइनस छोटे ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं, दो दूना के चार में से एक गया तीन, तो हो जाएगा तीन बटा दो और ब्रैकेट को ओपन कर दिया, मझला ब्रैकेट बड़ा ब्रैकेट। यहाँ पे हो जाएगा सत्ताईस बटा दो दोस्तों, माइनस यहाँ पे बड़ा ब्रैकेट है नाइन अपान टू, ये भी अब ओपन हो जाएगा कि टू थ्री जा सिक्स, दो तिहाई छः, छः में से तीन जाता है तो तीन, तीन बटा हो जाएगा आपका दो। इसको भी सॉल्व कर सकते हैं बड़े आराम से ही हो जाएगा सत्ताईस बटे दो, माइनस यहाँ पे देखिए ये ब्रैकेट ओपन होगा, नीचे का बराबर हर बराबर होता है तो अंश घट जाते हैं। नौ में से तीन गया छः, छः बटा दो। अब देखेंगे हर बराबर है तो अंश घट जाएगा। सत्ताईस में से छः गया इक्कीस, इक्कीस बटा दो, अगर भाग देंगे तो दस सही एक बटा के दो आ जाएगा। दो दहा में बीस और एक बच जाएगा ये, तो विकल्प नंबर आपका बी भी राइट हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन रहा दोस्तों। यहाँ पर देखने की कोशिश करिएगा, लिखा है कि चौबीस दशमलव जीरो सात पाँच चार में चार के स्थानीय मानों का, दोनों चार के स्थानीय मान, तो क्वेश्चन नंबर तीन को ध्यान से देखिए, कुछ है नहीं इसमें। जैसे कि दिया है चौबीस दशमलव जीरो सात पाँच चार, अगर इस चार का स्थानीय मान निकालेंगे दोस्तों तो दशमलव का स्थानीय मान, दशमलव के बाद के संख्याओं का स्थानीय मान दशमलव से देखते हैं, तो यहाँ पे दशमलव लगा लिया। दशमलव के बाद जितने अंक होंगे उस अंक से पहले जिस अंक का दशमलव आप निकाल, जिस अंक का स्थानीय मान आप निकाल रहे हैं, तो चार से पहले एक दो तीन अंक है, तीन जीरो, इसके बाद चार लगा दिया। अब इस चार का निकालेंगे तो जाहिर सी बात है दशमलव से पहले इसको देखते हैं तो केवल चार है, चार में एक का गुणा करेंगे चार आएगा। अब इनको हमको क्या कर लेना है, जोड़ लेना है। जोड़ के आप जानते हैं कि हो जाएगा चार दशमलव जीरो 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 चार, क्योंकि इसमें दशमलव के बाद चार अंक है, इसमें दशमलव के बाद कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पे आप चाहेंगे तो जीरो जीरो हो सकता है कि चार जीरो आप ले लें और जोड़ेंगे तो यही आपका आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो ये हो जाएगा चार दशमलव जीरो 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 चार आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा लीप ईयर है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, लीप वर्ष क्या होता है। लीप वर्ष की डिफिनीशन जब बताने जाते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि साधारण वर्ष क्या होता है, शताब्दी वर्ष क्या होता है। तो साधारण वर्ष का मतलब होता है जो कि इस प्रकार के वर्ष हैं, जैसे अठारह सौ नवासी, दो हज़ार दो। लेकिन ये जो वर्ष दिखाई दे रहे हैं आपकी, ये दोनों के दोनों शताब्दी, जो पूरा का पूरा सौ में हो, जैसे दो सौ, उन्नीस सौ, बाईस सौ, चौबीस सौ, सत्ताईस सौ। तो साधारण वर्षों के लिए डिफिनीशन होती है कि जो साधारण वर्ष चार से पूरा पूरा कट जाता है, चार से पूरा पूरा कट जाता है, वो लीप ईयर्स कहलाता है। लेकिन शताब्दी वर्ष के लिए होगा तो इन दोनों में कोई चार से नहीं कट रहा है, तो ये तो बात खत्म हो गई। शताब्दी वर्ष के लिए डिफिनीशन होती है कि जो 400 से पूरा पूरा कट जाता है, चार से नहीं 400 से, तो 400 से तो ये कटेगा नहीं, ये कट जाएगा, इसलिए क्या हो जाएगा आपका लीप ईयर हो जाएगा दोस्तों। आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं। देख रहे हैं दोस्तों, वो छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगी जिसमें तीन जोड़ दिया जाए, तीन कितना जोड़ना है दोस्तों, तीन जोड़ दिया जाए तो वो इक्कीस, पच्चीस, सत्ताईस, पैंतीस। छोटी से छोटी शब्द आते ही दोस्तों वहाँ पे हमारा दिमाग काम करता है कि हमें एलसीएम निकालना है। अगर एलसीएम निकालने के लिए जा रहे हैं, दो से तो कोई कट नहीं रहा, तीन से देख लीजिए, तीन सते इक्कीस, पच्चीस कटेगा नहीं, तीन नवा सत्ताईस, यहाँ पे पैंतीस। अब देखिए तीन से, तो तीन से आप काटते हैं तो सात कटता नहीं है, पच्चीस, अब ये कट जाएगा तीन तिरी के नौ, यहाँ पे पैंतीस हो जाएगा। तीन से फिर काटेंगे दोस्तों तो सात कटेगा नहीं, पच्चीस कटेगा नहीं, तीन एक कम तीन, पैंतीस हो जाएगा। फिर यहाँ पे पाँच से काट लेंगे तो सात हो जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस, एक हो जाएगा, पाँच सते पैंतीस, और पाँच और सात आप देख पाएंगे यहाँ पे हो जाएगा सात, एक एक सात, और सात से पुनः काट लें दोस्तों तो एक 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 हो जाएगा। अब इनका गुणा कर ले, तीन त्री के नौ त्री सत्ताईस, सत्ताईस <clears throat> का पाँच में गुणा करना है दोस्तों, सत्ताईस पच्चीस ना, तो यहाँ तक गुणा हो जाएगा। पाँच सते पैंतीस को पाँच हासिल तीन, पाँच दूना के दस तीन तेरह। फिर इसमें कितना से गुणा करना है, पाँच से, तो पाँच पच्चे पच्चीस को पाँच हासिल दो, पाँच तिहाई पंद्रह दो होता है सत्रह, हासिल क्या हो जाएगा एक, पाँच एक कम पाँच एक छः। इसके बाद सात से गुणा कर लेंगे, सात पच्चे पैंतीस को पाँच हासिल तीन, सात सते उनचास, उनचास में अगर <clears throat> तीन जोड़ लेंगे दोस्तों तो ये हो जाएगा आपका बावन हासिल पाँच, सात छः के बयालीस, पाँच सैंतालीस होता है। मतलब वो संख्या छोटी से छोटी संख्या चार हज़ार सात सौ पच्चीस है जो इक्कीस, पच्चीस, सत्ताईस और पैंतीस से पूर्णतया विभाजित हो जाएगी। लेकिन ये तो पूछा नहीं, वो बोला कि वो छोटी से छोटी संख्या बताइए जिसमें तीन जोड़ें, इसका मतलब इसमें से हम तीन कम कर देते हैं, चार हज़ार सात सौ बाईस हो जाएगा। चार हज़ार सात सौ बाईस वो संख्या है जिसमें तीन जैसे ही जोड़ेंगे तो वो क्या हो जाएगा, चार हज़ार सात सौ पच्चीस हो जाएगा और इन सबसे कट जाएगा, तो चार हज़ार सात सौ बाईस हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं दोस्तों, लिखा है कि बारह पुरुष अथवा पंद्रह औरतें, बारह पुरुष मैन कर लेते हैं, अथवा, अथवा का मतलब होता है बराबर हो जाएगा, पंद्रह औरतें, पंद्रह वुमेन, इसका मतलब यहाँ से हो जाएगा कि दो तीन चौक को बारह, तीन पचे पंद्रह, इसका मतलब चार मैन जो होते हैं पांच औरत के बराबर काम करते हैं, ठीक है। लेकिन आगे बोला है कि बारह पुरुष अथवा पंद्रह औरतें किसी काम को इक्कीस दिनों में कर लेती हैं, मतलब बारह मैन आर अथवा आपका पंद्रह वुमेन अगर काम करती हैं तो ये इक्कीस दिन में कर लेती हैं। इसी काम को करने के लिए कह रहा है कि छः पुरुष करेंगे, छः मैन, और कितना करेंगे, दस औरत करेंगी, तो कितने दिन में कर लेंगी, मतलब यहाँ पे डी का मान पूछ रहा है, ठीक है दोस्तों। इसमें से कोई एक ही करेगा तो हम औरत से काम करवा रहे हैं, पंद्रह औरत इक्कीस दिन में काम करती हैं, तो इधर अब सबको हमको दोनों, चूंकि एक पुरुष एक औरत है तो दोनों को हमको औरत में चेंज करना होगा, तो यहाँ से हम पता कर लेते हैं कि एक आदमी बराबर हो जाएगा पाँच बटे चार औरत के, एक आदमी बराबर हो जाएगा पाँच बटे चार, तो छः आदमी क्या हो जाएंगे, छः गुणे पाँच बटे चार, और यहाँ पे हो जाएगा दस औरत, मतलब पूरा का पूरा औरत हो गया, गुणे क्या हो जाएगा डी। औरत से औरत दोस्तों को काट दीजिए। अब ये कैलकुलेशन कर लीजिए आप, दो दूना के चार हो जाएगा, दो तिहाई छः, अब यहाँ हो जाएगा पंद्रह गुणते इक्कीस बराबर हो जाएगा तीन पचे पंद्रह, पंद्रह बटा दो धन दस गुणते क्या डी। अब दो दहा में बीस, बीस और पंद्रह कितना हो जाएगा पैंतीस, और बटा कितना दो गुणते डी। इधर आप देखेंगे पंद्रह गुणे इक्कीस है तो सात तिरी के इक्कीस होता है, सात पचे पैंतीस, बीच में बराबर का चिन्ह लगा हो तो ऊपर का ऊपर से कट जाता है, पाँच तिहाई पंद्रह, तो तीन तिरी के क्या हो जाएगा ये नौ हो जाएगा, और नौ में दो का गुणा कर लेंगे ये हो जाएगा डी, क्योंकि दो उधर जाके गुणा हो जाएगा तो अट्ठारह, तो डी बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों अट्ठारह दिन। मतलब अट्ठारह दिन में यदि छः पुरुष और दस औरतें उस काम पे लगाए जाएं तो उस काम को बहुत ही आराम से वे अट्ठारह दिन में कर देंगे दोस्तों। तो आप सोल्यूशन पे बिल्कुल ध्यान देते जाइए, आगे और अच्छे टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं दोस्तों, उनको भी देखते हैं।
आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि जब माइनस एक का माइनस एक से एक सौ एक बार, कितना बार, एक सौ एक बार, मतलब कह रहा है माइनस एक गुड़ते माइनस एक गुड़ते माइनस एक गुड़ते डॉट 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 एक सौ एक बार ये गुणा करना है। कितना बार, एक सौ एक बार अगर गुणा करना है ऐसे, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक का गुणा चाहे आप कितना हो बार कर लो, क्या आएगा, एक आएगा। और माइनस का गुणा यदि सम बार करते हैं, कितना बार करते हैं, सम बार, सम टाइम करते हैं, जैसे दो बार या चार बार या छः बार या आठ बार या सौ बार या पाँच सौ बार, ऐसे करते हैं तो हमेशा क्या आता है, पॉजिटिव आता है। लेकिन ऑड बार करते हैं, जैसे एक बार, तीन बार, पाँच बार, सात बार, नौ बार, निन्यानवे बार, एक सौ एक बार करते हैं, तो ये हमेशा क्या आएगा, निगेटिव आएगा। माइनस का मल्टीप्लाई यदि ऑड इवन बार होता है, मतलब सम बार होता है, तो दोस्तों हमेशा क्या आता है, प्लस। यदि ऑड बार होता है, मतलब विषम बार होता है, तो ये हो जाएगा कितना, <clears throat> माइनस आएगा। इसलिए यहाँ पे आंसर आ जाएगा माइनस एक, और माइनस एक को आप क्या करेंगे, टिक कर देंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ हमारा नेक्स्ट है। क्वेश्चन नंबर आठ कह रहा है कि एक डिब्बे में पाँच सौ अंडे हैं, तीन बटा, देखिए अब ध्यान दीजिएगा बहुत प्यार से, पाँच सौ अंडे हैं, तीन बटा पच्चीस अंडे टूट गए, टूट गए अंडे को छोड़िए, शेष अंडों की बात कर लेते हैं। यहाँ पर शेष अंडे कितने हैं, तो शेष अंडों की बात करेंगे पाँच सौ है, ये पाँच सौ तो टोटल संख्या, लेकिन टोटल तो है नहीं, तीन बटे पाँच इसमें से टूट गए। अगर तीन बटे पच्चीस टूट गए, तीन बटे पच्चीस टूट गए तो सही कितना होंगे, पच्चीस में से तीन तो टूट गए, इसका मतलब पच्चीस में से बाईस तो सही है। तो यही हम टोटल नंबर का अगर बाईस बटा पच्चीस निकाल देंगे तो पता चल जाएगा सही कितने हैं। तो पच्चीस दूना पचास, यहाँ पे बीस है, बाईस दूना के चौवालीस, चार सौ चालीस, मतलब चार सौ चालीस अंडे अभी मेरे पास क्या हैं, सही है। कह रहा है कि शेष अंडे जो हमारे पास हैं उसका चार बटे पाँच उसने बेच दिया है, तो कितना अंडे बचेंगे, तो शेष बचे अंडे देखेंगे, शेष बचे अंडे अगर हम देखेंगे लास्ट में तो देखिए चार सौ चालीस का उसने कितना बेच दिया, चार बटे पाँच बेच दिया, मतलब चार बटे पाँच उसने क्या किया, बेच दिया है। बेच दिया मतलब पाँच में से चार बेच दिया है, तो बचा कितना होगा, पाँच में से एक, तो एक बटे पाँच काट देंगे, पाँच बटे चालीस, पाँच बटे चालीस, अट्ठासी एक कम अट्ठासी, यहाँ पे आंसर आपका नजर आएगा दोस्तों अट्ठासी, और अट्ठासी पे टिक करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है कि एक सौ पचहत्तर ग्राम के दस प्रतिशत का पाँच प्रतिशत क्या होगा। एक सौ पचहत्तर यहीं पे सॉल्व कर लीजिए, एक सौ पचहत्तर का दस ग्राम मतलब दस बटे दस प्रतिशत हो जाएगा और पाँच प्रतिशत पाँच बटे सौ। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, अब सीधे से गुणा कर लीजिए इसमें पाँच पचे पच्चीस को पाँच, पाँच सते पैंतीस, पैंतीस दो सैंतीस, हासिल तीन, पाँच एक कम पाँच तीन आठ। ध्यान दे रहे हैं आठ सौ पचहत्तर है, लेकिन नीचे है क्या, एक सोना, दो सोना, तीन सोना। तो जितने सोने होते हैं उतना अंक पर इकाई की तरफ से या दशमलव हमारा बाईं तरफ कूद जाता है, तो इसमें दशमलव है नहीं, तो एक दो तीन अंक पे दशमलव लगा देंगे दोस्तों। इसके पहले चाहें तो जीरो लिख सकते हैं। ये हमारा हो जाएगा जीरो दशमलव आठ सात पाँच। विकल्प में आप जाएंगे तो विकल्प आपको दिखाई देगा जीरो दशमलव आठ सात पाँच ग्राम, जो कि आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अब दस आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर दस कहता है, क्वेश्चन नंबर दस कहता है कितने वर्षों में बारह सौ रुपया की राशि, बारह सौ रुपया कोई राशि थी, कितने वर्ष में कह रहा है कि ये पाँच प्रतिशत की दर से अट्ठारह सौ रुपया हो जाएगी। अट्ठारह सौ, ये तो हमारा पी है, ये हमारा क्या हो जाएगा, ए होगा। क्यों? क्योंकि इसमें हमारे ए में क्या हो जाता है, P प्लस एस आई होते हैं, इसका मतलब इसमें एस आई है। तो अगर हम इसमें से P घटा देंगे तो पता चल जाएगा एस आई हमारा कितना है, क्योंकि इसमें P भी है, मूलधन भी है, इसमें एस आई भी है ए में। तो इसमें से अगर हम P घटा दें, बारह सौ घटा देंगे तो छः सौ रुपया हमारा क्या आ जाएगा, एस आई आ जाएगा। और आपको मालूम है कि एस आई बराबर पी आर टी बटे सौ होता है। एस आई बराबर हमारा क्या होता है, पी मूलधन, आर दर और टी हमारा समय बटा कितना होता है, सौ। इस कैलकुलेशन को हम कर लेते हैं। P की वैल्यू को हम रखने के लिए जा रहे हैं, तो P की वैल्यू हमारा कितना आ जाए, बारह सौ। आर की वैल्यू हमारी कितनी है, आर की वैल्यू पाँच परसेंट है, टी हमको निकालना है, बटा कितना हो जाएगा सौ। ध्यान दीजिएगा। और एस आई की वैल्यू आपको कितना पता चल गई है, छः सौ पता चल गई है। तो चाहे तो आप एस आई की जगह छः सौ रख सकते हैं, क्या रख सकते हैं, छः सौ रख सकते हैं यहाँ पे, या अभी एस आई रहने दीजिए। और नेक्स्ट लाइन में हम कर लेते हैं। देखिए दो जीरो से दो जीरो उड़ जाएगा। अब एस आई की जगह पर, एस आई की जगह पर हम छः सौ अगर रख लें इस तरह से, बराबर यहाँ पे लगा लें बारह गुणते पाँच गुणते टी, यही ना, तो बारह पच्चीस साठ, साठ दहा में हो जाएगा दस, मतलब टी की वैल्यू आप क्या पा रहे हैं, दस पा जाएंगे। टी की वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्तों, दस हो जाएगी। दस वर्ष हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है बारह चौबीस तीस के समापवर्तकों की संख्या। तो बारह के समापवर्तक लिखेंगे, बारह के समापवर्तक, समापवर्तक, बारह के समापवर्तक हम कभी दो या दो से अधिक। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कह रहा है कि बारह चौबीस और तीस के क्या लिखना है आपको, समापवर्तक लिखना है। तो पहले हमें बारह के अपवर्तक लिखना होगा, बारह के क्या अपवर्तक, उसी प्रकार चौबीस के अपवर्तक, उसी प्रकार हमको तीस के अपवर्तक चाहिए ना, तो लिख लेते हैं अपवर्तक। बारह के अपवर्तक का मतलब होता है बारह को जो जो नंबर काट देता है। तो बारह को कौन काटेगा, एक काटेगा, दो काटेगा, तीन काटेगा, चार काटेगा, छः काटेगा, बारह काटेगा। उसी प्रकार चौबीस को एक काटेगा, दो काटेगा, तीन काटेगा, चार भी काट देगा, छः भी काट देगा, आठ भी काट देगा, बारह भी काट देगा, चौबीस भी काट देगा। उसी प्रकार तीस को भी <clears throat> एक काट देगा, दो काट देगा, तीन काट देगा, पाँच काट देगा, छः काट देगा, छः काट देगा, और इसके बाद दस काट देगा, पंद्रह काट देगा, इसके बाद तीस हमारा आ जाएगा। तो हमको देखना क्या है, अब बारह, चौबीस और तीस के समापवर्तक। समापवर्तक का मतलब होता है वो अपवर्तक जो तीनों में दिखाई दे रहा हो। तो तीनों में एक दिख रहा है, तीनों में दो दिख रहा है दोस्तों, तीनों में तीन भी दिख रहा है, तीनों में चार तो नहीं दिख रहा, तीनों में छः दिख रहा है और कुछ नहीं दिखेगा तीनों में, तो चार हुए ना, एक दो तीन चार। कौन कौन पूछता तो एक दो तीन छः है, लेकिन कितने हैं तो वो चार हैं। क्वेश्चन नंबर बारह की बात कर लेते हैं। कह रहा है चार विभिन्न अंकों से बनी। देखिए हमारे पास जो अंक होते हैं जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इतना ही अंक होते हैं। इन्हीं से हमें बनाना है बड़ी से बड़ी संख्या। तो जाहिर सी बात है सबसे बड़का पहले आ जाएगा, उससे छोटका फिर उससे छोटका फिर छः। अगर ये दिख रहा है तो ठीक है, वरना विकल्प के अनुसार चले जाएंगे। नौ आठ सात छः दिख रहा है तो आंसर हो जाएगा। सात सौ बीस का अभाज्य गुणनखंड, गुणनखंड जो दिया गया है देखिए सभी के सभी अभाज्य लग रहे हैं, क्योंकि दो दो तीन तीन पाँच दिख रहा है। अब हमको देखना है कि किसमें गुणा करने पर हमारा सात सौ बीस मिलेगा। तो गुणा करिए, दो दूना के चार, दूना के आठ, दूना के सोलह। ध्यान दीजिएगा जब कभी ऐसे गुणा दिया हो तो पहले दो का गुणा कर लेते हैं। यही कैलकुलेशन में, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि सोल्यूशन को आप बहुत ध्यान से देखिए कि हो जाएगा सोलह, कितना हो जाएगा, दो दूना के चार दूना के आठ, सोलह। अब सोलह का गुणा तीन में मत करिए, इसमें सोलह पच्चे क्या कर लीजिए अस्सी, सोलह पच्चे अस्सी, मतलब इसका भी गुणा हो गया, यहाँ तक भी हो गया। अभी बचा तीन तीन के नौ, तो नौ अठे क्या हो जाएगा बहत्तर, सात सौ बीस। इसका मतलब ये हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तब दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि हम अपने गंतव्य स्थान पर चार सही एक बटा चार घंटे, मतलब चार सही एक बटा चार घंटे की यात्रा करते हैं। इसके बाद या इसके बाद हम पहुंच जाते हैं जब, तो उस समय बचता है छः बज के पंद्रह मिनट। ठीक है, ये यात्रा की जो हमारी रही अवधि वो चार घंटे, चार सही एक बटा चार घंटे रहा। और हम छः पंद्रह पर पहुँचे, हमने यात्रा कितने बजे आरंभ की थी, मतलब ये टाइम हमसे पूछ रहा है। तो ठीक है, हमको बैक आना है, पीछे आना है, तो पहले तो देख ले कि ये चार घंटे तो टोटल हो जाएंगे, प्लस एक बटे चार का मतलब क्या हो जाएगा, तो साठ का गुणा कर देंगे तो ये मिनट में बदल जाएगा, ये तो घंटे पूरा हो जाएंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह, मतलब चार घंटे पंद्रह, मतलब चार घंटे पंद्रह मिनट की बात है ना। तो अगर इसमें से हम चार घंटे पंद्रह मिनट घटा दे दोस्तों तो देखिए जीरो हो जाएंगे और ये दो, मतलब दो बज जाएगा। कितना बच जाएगा, दो बज जाएगा। वो भी दो क्या पीएम होगा, क्योंकि ये भी पीएम है तो ये भी पीएम होगा, तो दो बजे पीएम ये हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बहुत गौर से आसानी से इसको हम कर सकते हैं, ध्यान से हमारी बात को समझिएगा। पहले देखिए ऊपर कितने अंक पे दशमलव है, एक, तीन अंक इसका, तीन एक चार और चार आठ। ध्यान दीजिएगा आठ अंक पर दशमलव है, कितने अंक पे है, आठ अंक पर। नीचे देखिएगा एक अंक है, दो अंक है, एक अंक है, तो एक और दो तीन एक चार, तो चार अंक खत्म, मतलब ऊपर दशमलव जो आएगा, जो भी आंकिक मान आएगा उसमें चार अंक पर इकाई की तरफ से दशमलव लगा होना चाहिए। बाकी हम कैलकुलेशन कर लेते हैं, सोलह दूना के बत्तीस, तेरह पचे पैंसठ, पाँच से काटेंगे ग्यारह, अब हमको इनका गुणा कर लेना, पाँच दूना के दस, ग्यारह दहा में, पाँच दूना के दस, ग्यारह दहा में एक सौ दस, और दशमलव हमको कितने अंक पे लगाना है, चार अंक पे लगाना है, ध्यान दीजिएगा। तो तीन अंक है, एक जीरो बढ़ा लिया, दशमलव यहाँ पे लगा लिया, इसके पहले चाहेंगे तो जीरो, तो यहाँ पे विकल्प नंबर डी आपका क्या हो जा रहा है, राइट हो जा रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन सोलह देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन सोलह का रहा है कोई धन किस साधारण ब्याज की दर से बीस वर्षों में तीन गुना हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ऐसा कोई सवाल आ जाए जिसमें वर्ष दे करके दर आपसे पूछे, क्या पूछे, दर पूछे और गुना वाला सवाल हो, एक गुना की बात की जाए तो इसे बहुत आसानी से लगा लेते हैं। जैसे आर पूछ रहा है तो आपको कुछ नहीं करना है, गुना में से एक घटाना है बटा टी इसमें सौ कर देना है, ठीक है। अगर परसेंटेज में होगा तो परसेंटेज में दर है तो परसेंटेज में आएगा, अगर टी होगा तो टी को यहाँ पे कर देंगे, टी अगर पूछेगा तो टी को यहाँ पे कर देंगे, आर को यहाँ पे कर देंगे। फिलहाल यहाँ पे हमसे आर पूछा है इसलिए आर यहाँ पे कर लिया। गुना कितना है, तीन है तो तीन में से एक घटा देंगे, समय कितना है बीस है तो गुणे यहाँ पे सौ है परसेंटेज, तो तीन में से एक गया दो, ये पाँच, यहाँ पे तीन में से एक गया दो, तो दो का गुणा अगर पाँच में कर लें तो ये आ जाएगा आपका दस परसेंट। दस परसेंट विकल्प नंबर ए आपका राइट हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करते हैं ना, फटाफट कर लेते हैं, कुछ है नहीं, इनको जरूर करके जाइएगा दोस्तों। क्वेश्चन एकदम बिल्कुल यही आने वाला है, ये मान के चलिए आप, और बहुत अच्छा आप करने वाले हैं। हम कम से कम चीज़ दे करके आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को कवर करने की कोशिश करते हैं। टाइम का अभाव है इसलिए कम से कम सवाल बता करके ज़्यादा से ज़्यादा मैटर आपको फंसाते हैं। बिल्कुल पॉइंट की बात करता हूँ, फालतू की बात इधर उधर नहीं दोस्तों। हम वही बात करते हैं जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। जैसे देखिए, एक वस्तु दो सौ पच्चीस रुपया में बेचने पर दस प्रतिशत की हानि होती है। गौर कीजिएगा, दो सौ पच्चीस रुपया में बेच रहा है जब, तो दस प्रतिशत की हानि, हानि का मतलब होता है कि सौ से कम, मतलब ये है नब्बे परसेंट का मान, मतलब नब्बे परसेंट का मान इतना, तो एक परसेंट का मान कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस बटे नब्बे होगा। इसके बाद कह रहा है दस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए वस्तु को दस प्रतिशत का लाभ कमाना है, मतलब अब सौ से ज़्यादा तो एक सौ दस का मान पूछ रहा है, तो दो सौ पच्चीस बटा नब्बे गुणते हो जाएगा एक सौ दस, जीरो से जीरो उड़ गया, नौ से काट लेंगे आप पच्चीस नवा, और ग्यारह से गुणा कर लेंगे ग्यारह पचे पचपन हासिल पाँच, ग्यारह दुना के बाईस पाँच सत्ताईस, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह दुना के बाईस पाँच सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर आपका आंसर विकल्प नंबर ए राइट हो जाएगा दोस्तों। अब क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर कौन सा आ जाएगा, अट्ठारह। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह दोस्तों कह रहा है कि प्रथम दस पूर्ण संख्या है, पूर्ण बोला है, ध्यान दीजिएगा, तो पहली पूर्ण जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ तक ही जाएंगे तो दस हो जाएगा। और एक बात बता दूं, अगर संख्याओं के बीच में अंतर समान हो दोस्तों तो पहली और अंतिम को जोड़ के आधा कर देंगे, क्या कर देंगे, आधा, तो नौ का आधा कितना होता है, चार दशमलव पाँच आपका आंसर। इसको टिक करिए आगे। फिर से बात को समझिएगा, जैसे कह दिया कि पाँच के प्रथम पाँच गुणज का औसत बताइए, तो क्या हो जाएगा, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस ऐसे, या छह गुणज बोल दे या सात गुणज बोल दे, तो हमको फिर पहला और अंतिम को जोड़ के आधा, तो पाँच प्लस पच्चीस बटा दो, क्योंकि सब में अंतर कितने का है, पाँच पाँच का है, पाँच पाँच का अंतर बराबर है, इसलिए जोड़ लिया। तीस में दो से अगर हम भाग देते हैं तो आंसर आ जाएगा पंद्रह। तो सेम ऐसा कोई सवाल आ जाए सम संख्या पर विषम संख्या पर, क्योंकि सम विषम सब में दो दो का अंतर होता है, तो पहला और अंतिम जोड़ के दो से क्या करिए भाग, औसत बहुत आसानी से आ जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं दोस्तों, किसका, उन्नीस का बात कर लेते हैं। उन्नीस क्वेश्चन कह रहा है कि एक पार्क है, जैसे ये पार्क है, सपोज करिए ये पार्क आपका है, इस पार्क को कह रहा है कि ये पच्चीस सौ मीटर लंबा है और इसको कह रहा है बारह सौ पचास मीटर क्या है, चौड़ा है। एक साइकिल सवार को पार्क के चार चक्कर लगाने, एक चक्कर नहीं लगाता है, चार चक्कर, तो हम लगा लें कि एक चक्कर में तय दूरी, एक चक्कर में तय दूरी कितनी करता है, तो दूरी जो होगी वो, वो पार्क का क्या होगा, आयताकार पार्क है, इसका क्या हो जाएगा, परिमाप। परिमाप होता है दो यल धन बी। अगर यहाँ पे हम कैलकुलेशन कर लें, दो यल की वैल्यू पच्चीस सौ और इसकी वैल्यू बारह सौ पचास, ये पच्चीस सौ है, ये बारह सौ आपका क्या हो जाएगा पचास। अगर इनको हम जोड़ लें पच्चीस सौ बारह सौ पचास, तो ये आ जाएंगे सैंतीस सौ पचास, और सैंतीस सौ पचास दूना के होता है दोस्तों पचहत्तर सौ, क्या हो जाएगा दो सौ नहीं शून्य, दो पच्चे दस और दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, दो तिहाई छः एक सात, तो पचहत्तर सौ। एक चक्कर में पचहत्तर सौ, तो चार चक्कर में कितनी दूरी चलेगा यही पता कर लीजिए। तो चार गुणते पचहत्तर कर लेते हैं दोस्तों, पचहत्तर सौ, तो चार सौ नहीं शून्य, चार सौ नहीं, चार पच्चे बीस, चार सत्ते अट्ठाईस, उनतीस तीस, मतलब तीन हज़ार मीटर की दूरी वो तय करेगा। अगर तीन हज़ार मीटर की दूरी को अगर किलोमीटर में बदलेंगे दोस्तों, तो इसमें हम क्या करेंगे, एक हज़ार से भाग दे देंगे, तो एक हज़ार से भाग देंगे तो किलोमीटर में तीन जीरो कट गया, मतलब ये आ जाएगा तीस किलोमीटर। क्या आ जाएगा, तीस किलोमीटर। मतलब उसे दूरी कितनी चलनी है, तीस किलोमीटर, लेकिन उसकी चाल कितनी है, एक दशमलव पाँच। तो ये बताइए कि समय बराबर क्या होता है, टाइम बराबर डिस्टेंस होता है, तो डिस्टेंस कितना चलना है तीस, चाल कितना है उसकी एक दशमलव पाँच। अगर हम दशमलव हटाएंगे तो हमें दस से ऊपर दस से नीचे क्या करना होगा, गुणा करना होगा। ऊपर हो जाएगा तीन सौ और नीचे हो जाएगा पंद्रह दूना के तीस से कितना आ जाएगा बीस, मतलब उसे टोटल कितने घंटे लग जाएंगे दोस्तों, बीस घंटे लग जाएंगे। और लास्ट क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, जरा इसको भी देख ही लेते हैं। बीसवां क्वेश्चन देखने की बारी है दोस्तों। बीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि एक वर्ग और आयत के परिमाप बराबर है। देखिए ये वर्ग मैंने बना दिया और एक आयत है, इन दोनों के परिमाप आपस में बराबर है। क्या बराबर है, परिमाप, परिमाप बराबर है, ठीक है। वर्ग की भुजा सोलह दिया तो वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा, सोलह चौको चौंसठ, क्योंकि चारों भुजाएं इसकी सोलह सोलह हो जाएंगी तो सोलह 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 जोड़ लेंगे चौंसठ। अब इसके बारे में कहा कि इसकी लंबाई कितनी है अट्ठारह, चौड़ाई के बारे में जानकारी नहीं है, तो वही पूछ रहा है कि इसकी चौड़ाई आप बताइए। तो ये बताइए जितना परिमाप इसका उतना ही परिमाप इसका है। तो आयत का जो परिमाप होता है, आयत का जो परिमाप हमारा होगा, आयत का परिमाप आयत का परिमाप हमारा क्या होता है दोस्तों? आयत का परिमाप टू एल प्लस बी होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। मतलब कि आयत का परिमाप, तो ये परिमाप कितना होगा? चौंसठ के बराबर, वर्ग के बराबर। यहाँ पे टू लंबाई अट्ठारह है और चौड़ाई कितनी है? बीस। अगर ये दो बाहर है तो इसे काट देंगे तो बत्तीस हो जाएगा। यहाँ पे बत्तीस और ये अट्ठारह इधर आके माइनस हो जाएगा बराबर बी, क्योंकि ये अट्ठारह इसके साथ प्लस में बराबर के इधर आके माइनस, इसमें से घटा लेंगे बारह में से आठ गया चार, दो में से एक चौदह बराबर बी, तो उसकी चौड़ाई कितनी हो जाएगी दोस्तों? चौदह मीटर हो जाएगी। ये आपका आंसर होगा। बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताने की कोशिश की गई है। आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, ज़रूर देख के जाइएगा एक बार, दो बार, तीन बार। सोल्यूशन को देखिएगा कितनी तीव्र गति से सोल्यूशन हो रहा है, कैसे आप तेज़ गति से कर पा रहे हैं। वीडियो को रोक रोक के पॉज कर करके उसको समझने की कोशिश करिए और ये करके अगर आप जाते हैं तो मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि कल, यानी कल जो कि आपका तीस तारीख है, कल आपका साढ़े ग्यारह बजे से पेपर है, उस पेपर में आप बैठेंगे तो आपको सारे क्वेश्चन नज़र आएंगे और आप पूरे के पूरे नंबर पाएंगे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, पूरे सोल्यूशन भी लेके आने वाले हैं, आपका जो एग्जाम में आने वाला है उसको भी आप देखिएगा। और पिछली बार भी मैंने सोल्यूशन दिया था, वो सोल्यूशन बिल्कुल राइट थे और यूट्यूब पर लोगों ने सोल्यूशन दिए थे जो कि तीन तीन चार चार क्वेश्चन बाद में मिलाने पर उनके गलत मिले, लेकिन हमने हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन आपको राइट दिया था और आगे भी राइट आपको सोल्यूशन मिलेंगे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद।